आईर्वेट समाधान में आपका स्वागत है दोस्तो आप लोग आजी हमारा चैनल लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए आज हम आपको लौकी खाने के प्रयोगों के बारे में और उसके फाइदों के बारे में बता रहे हैं क्योंकि लोगी सेहत के लिए बेहत फाइदेमंद होती है लोगी में अत्यधिक पानी होता है जो आपके शरीर को शीतलत प्रदान करता है इसी कारण लोगी आम तोर पर गर्मियों के मौसम के दौरान सेवन की जाती है इस मोसम के दोरान बहुत अधिक पसीना होने से आपके शरीर में पानी की कमी की पुने आपूरती में लोकी की मदद मिलेगी और वह आपको जलायोजित भी रखेगी यानि की पानी की कमी नहीं रहेगी शरीर में तो आईए अब हम इसके फायदों के बारे में विस्तार से जान लेते हैं पहला है बजन कम करने में सहयक होती है अब आप कहेंगे कि भला ये बजन कम करने में कैसे सहयक है तो हम बता देते हैं कि बहुत कम लोग इस बात को जानते हैं कि लौकी बजन को कम करती है ये और दूसरी चीजों के मुकावले तेजी से वजन कम करने में सहायक होती है लौकी को उबाल कर नमक के साथ खाने से वजन जल्दी ही कुछी दिनों में घट जाता है लौकी में फाइवर की अच्छी मात्रा से जल्द भूग नहीं लगती और पेट भरा भरा सा लगता है नमर दो चहरे पर निखार लाता है लौकी चहरे को अंदर और बाहर से प्राकरतिक सुंदरता और निखार लाने के लिए प्रती दिन लौकी का सेवन करना चाहिए लौकी चहरे को सुंदर और आकरशक बनाती है पेट को भी साफ करती है लौकी का जूस पेट की अंदरुनी सफाई करता है जिससे चहरे पर धूल धूप और प्रदूशन से ओने वाले मोहासों से छुटकारा मिलता है साथ ही तवचा खूबसूरत और मुलायम बनी रहती है फिरते को स्वस्थ रखता है लौकी दोस्तो आज कल लोगों के दिल की कई समस्याओं के बारे में हम लगातार सुनते हैं कई बार ये समस्याएं हलके और गंभीर दिल के दौरों को भी जन्म दे सकती हैं कुछ लोगो पर दिल के दिल के दिल के लिए बेहत फाइदा पहुंचाती है खाली पेट लोगी के जूस का सेवन डायवेटीज के मरीजों को सुभह सुभह करना चाहिए लोकी का जो रस है वो बालों की सफेदी को भी रोकता है आज के बातावरन के प्रदूशन और मिलावटी भोजन क खाने से लोगों के बाल 24 से 30 की उम्मर में भूरे हो रहे हैं इसे रोकने के लिए सुभह जल्दी लोकी के रस का एक गलास पीना शिरू कर दीजिए पिशाफ सम्मंदी अगर कोई दिक्कत है तो उससे भी निजात दिलाती है लोकी पिशाफ सम्मंदी कोई भी दिक्कत अग हो रही जलन की समस्या को भी दूर करता है आपके तनाव में भी कमी आती है बच्चे से लेकर बुजर्ग व्यक्ति तक तनाव काफी आम हो गया है अगर आप ऐस्वस्थ कर आहार लेते हैं तो इस्थिती बिगड़ती जाती है परियाप्त पानी की मात्रा होने के कारण आप लौकी खा सकते हैं जो शरीर को ठंडा प्रभाब देगी और आपकी इस्थिती अच्छी हो जाएगी लौकी में पित्व शामक गुन होने के कारण आप अपने शरीर को आंत्र ग्रूप से शांत महसूस करेंगे दोस्तो आईरवेद समाधान जीवन जीने की एक पद्दती ह जिसमें बताएगे इन उसके वैद्दियों की राय के मताबिक होते हैं जीवन को नीरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब लाइक और शेर कीजिए आईरवेद समाधान क्योंकि आईरवेद समाधान है हर रोग का निदान